हिंदुस्तान आदाद मन्जद्वारा रविवार को सिविल कोर्ट बार एसोसियेशन के सबागार में लोक तंत्र में युवाओं की भूमिका विशे पर एक संगोष्टी संपन हुई जिसमें लोकतंत में युवाओं की भूमिका कैसी होनी चाहिए इस पर विस्तित रूप से चर्चा हुई कारकरम के बतावर मुकातिती हिंदुस्तान आजाद मंच के राष्ट्री अध्यच मुकेश देजबंदू का नौश से शामिल हुए उन्होंने कहा कि हमारे देश में जो सच्चे सपूत थे आज तक उनको शहीद का दर्जा नहीं मिल पाया और दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा है इस देश में युवाओं के लिए बातें की जाती हैं लेकिन उनको उचित परतनिदू करने को नहीं दिया जाता है इस अवसर पर वरिष समाज सेवी मानी सरवेश पाल, किसान नेता राम जसपाल, सरवेश मिश्रा, रितुराज तिरपाथी, करशलेश पांडे, बार काउंसिल अध्यच विरेंश शाही, मंत्री बार एसोशेशन अजय कुमार शुगला, परमोत कुमार पाल सहित, आजाद म चारिए अग्या आगा, और अजय कुछ भी मूँच साथ बोल करते तो और जीच सकता है, तो अबने अबहर हैं, उद्धे भागी नेए, तो इस तो तरीटे हैं, इस तरीटे से बटा हुआ थे, कि उसका बखान नहीं किया ड़सुकता है, आज ये हिंदुस्तान आजाद मंच के वेनर तले कारकरम का आयोजन किया गया है जैसा कि आपको पता है कि हमारे देश में जो सच्चे सहीद थे आज तक उनको सहीद का दर्जा नहीं दिया गया और दूसरा सबसे वड़ा मुद्दा है इस देश में युवाओं के लिए बात तो की जाती है लेकिन उनको उचित प्रतिनित नहीं दिया जाता है इस विषय पर चर्चा हुई है और आगे इसको और कैसे आगे बढ़ाया जाएगा युवाओं को कैसे उनकी भागेदारी सुनिश्चित की जाएगी इस पे और आगे मन्थन किया जाएगा